बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप लोगों के? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ tamatillo, जो मैंने आपको शॉपिंग करते हुए दिखाई थी और मैंने कहा था कि मैं इसको ख़रीदूँगी और फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि ये कैसा होता है अंदर से और इसका जायका कैसा होता है। ये भी एक रसभरी की तरह होता है। बेसिकली ये मैक्सिको का है फ्रूट, या आप इसको वेजिटेबल जो भी बोलना चाहें, और इसको मैक्सिकन गुजबेरी या मैक्सिकन हस्क टोमेटो भी कहते हैं, क्योंकि ये हस्क के अंदर होता है, इसके ऊपर एक झिल्ली सी जो होती है, और इसको जब हम खोलते हैं तो एक इसके ऊपर स्टिकनेस महसूस होती है, चिपका चिपका सा, और वो चिपकना इसलिए होता है क्योंकि ये इसके ऊपर कोई केमिकल होता है ताकि जो कीड़े मकोड़े हैं वो इसके ऊपर ना आए। अच्छा, इसमें जो बाल जो होते हैं वो पकने के बाद भी ग्रीन ही रहते हैं, और बाज़ जो होते हैं वो पर्पल होते हैं या फिर येलो होते हैं। तो मेरे ख़्याल से ये शायद ग्रीन वाले ही हैं जो पकने के बाद भी ग्रीन ही रहते हैं। इसको मैंने अब धो लिया है, तो मैं चलें अब आपको मैं इसको काट के दिखा। और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं, अगर आपको कब्ज़ वगैरह है तो ये इसको दूर करता है और इसमें काफ़ी सारा फ़ाइबर होता है। इसको आप चटनी बना सकते हैं, इसको आप सालसा बना सकते हैं, इसको आप काट के सलाद वगैरह में भी डाल सकते हैं, या आप इसको स्लाइस करके ग्रिल भी कर सकते हैं। तो ये अंदर से इस तरह करके हैगा, टमाटर की तरह ही है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा हार्ड है। टमाटर थोड़े ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, लेकिन ये थोड़ा हार्ड है अंदर से भी, और इसके बीज भी टमाटर के हिसाब से थोड़े छोटे छोटे से हैंगे। तो मैं इसको खाऊंगी भी, मैं आपको इसको खा के भी दिखाऊंगी कि इसका टेस्ट कैसा होता है। अमूमन शायद लोगों को इस तरह करके खाएं तो पसंद ना आए, लेकिन इसको अगर आप चटनी या सॉल्सा या किसी भी सॉस वगैरह में आप इसका बना कर खाएं तो शायद आपको ज़्यादा अच्छा लगे। तो अगर आप ग्रीन टमाटर खा लेते हैं तो फिर शायद आप ये भी खा लें। इसका जायका जो होता है वो टमाटर से ही जो होता है वो मिलता जुलता है होता है, लेकिन इसमें थोड़ी खटास ज़्यादा होती है और खाने में भी थोड़ा सख्त है। इसका छिलका हम नहीं खा सकते मेरे ख़्याल से, तो मतलब मैं नहीं खा सकती, लेकिन मैं रेकमेंड नहीं करूँगी कि आप लोग इसको ऐसे ही खाएं। आप इसको चटनी बनाकर खा सकते हैं, इस तरह दूसरी चीज़ों में करके इसको खा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट शायद अगर आपको, अगर आप इसको कब्ज़ दूर करने के लिए खा रहे हैं तो फिर आप इसको खा सकते हैं।
क्योंकि फिर वो तो आप एक दवाई के तौर पर इसको खाएंगे। कोई भी जब नया फ्रूट लेते हैं और उसको खाते हैं तो खुशी होती है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इतने सारे फल और वेजिटेबल हमें दिए हैं जिनका हमने कभी सोचा भी नहीं और हमें बाज़ चीज़ों का अभी तक पता भी नहीं है कि कितने मज़ीद फ्रूट्स और वेजिटेबल इस दुनिया में हैंगे। तो जब भी आपको मिला मौका कोई भी नई वेजिटेबल या नए फ्रूट ट्राई करने का तो ज़रूर करिएगा और अल्लाह की ताला की नेमतों का शुक्र अदा करिएगा। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे और आपके घरों में रहमतें और बरकतें नाजिल करे। हम फिर मिलेंगे नए फ्रूट या नए वेजिटेबल के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।